Season four episode nine start होता है और हमें दिखता है कि हैंक को लेने फिर से वॉल्टर उसके घर आया हुआ है। हैंक और वॉल्टर फिर से गस की इन्वेस्टिगेशन करने वाले होते हैं। गस की गाड़ी पर जो उन्होंने ट्रैकर लगाया हुआ होता है, उसे लेने के लिए वॉल्टर और हैंक जा रहे होते हैं। जब वो गाड़ी में होते हैं तो वॉल्टर बहुत ही टेंशन में होता है तो हैंक उसे बोलता है कि तुम्हें ज़रा लूजन अप होना चाहिए। उसके बाद वॉल्टर जाकर वो ट्रैकर उस गाड़ी से निकाल लेता है और विदाउट कुछ ऑर्डर किए वो फिर से गाड़ी में आकर बैठ जाता है। हैंक वॉल्टर को बोलता है, ये सस्पिशियस लग सकता है, पर वॉल्टर उस पर ध्यान नहीं देता। जब वो घर आते हैं, फिर वो ट्रैकर को अपने लैपटॉप पर लगाता है और राउट चेक करता है, कहाँ कहाँ गस्ता वो गया होगा। तो जब वो देखता है, फिर उसे पता चलता है कि सात दिन गस सिर्फ घर से लॉस पोलोस और लॉस पोलोस के घर आया हुआ है। फिर हैंक बोलता है कि ये इससे मुझे डेफिनेटली शक हो गया कि ये कुछ गड़बड़ कर रहा है, क्योंकि उसके बहुत सारे लोकेशंस होते हैं और उसे वहाँ भी जाना चाहिए। और कोई इतना क्लीन नहीं हो सकता कि वो सिर्फ घर से रेस्टोरेंट जाए और रेस्टोरेंट से घर पर आ जाए। फिर वॉल्टर से बोलता है कि ये पॉसिबल है कि ये तुम्हारा आदमी नहीं हो सकता, पर हैंक को अब पूरा हंड्रेड परसेंट वो श्योर होता है कि गस ही उसका आदमी है जिसको वो ढूंढ रहा है। लैब पे जो गार्ड करता है गस का आदमी, वो हैंक ही घर के बाहर वॉल्टर को दिखता है। वो वॉल्टर उसके पास जाता है और पुलिस को कॉल करता है, बोलता है कि एक सस्पिशियस आदमी है जो मुझे मेरे नेबरहुड में दिख रहा है, और वो हैंक का पता वहाँ दे देता है। वॉल्टर लैब में पहुँचता है और जेसी बाहर खड़ा होता है, तो जेसी से वो पूछता है कि चलो हम सफाई करते हैं। जेसी बोलता है मैंने ऑलरेडी क्लीन अप कर लिया है। फिर वॉल्टर उससे एक सिगरेट मांगता है। वॉल्टर को वो सिगरेट उसके पास अभी भी है या नहीं ये देखना होता है। तो जेसी उसे बोलता है कि हाँ मेरे पास है, अभी भी है, पर मुझे वक्त नहीं मिल रहा, मैं उससे नहीं मिला अभी तक। फिर वॉल्टर फिर भी उसके उससे सिगरेट मांगता है और सिगरेट पीने लगता है। रात को स्काइलर वॉल्टर को कॉल करती है, उसे पूछती है कि अब वॉल्टर जूनियर का बर्थडे भी आने वाला है, तो उसके लिए हमें कार बाय करनी पड़ेगी। तो उसे पूछती है कि तुम्हारे माइंड में कुछ मॉडल वगैरह है जो हम बाय कर सकते हैं। तो वॉल्टर बोलता है कि तुम्हें जो अच्छा लगेगा वो तुम खरीद लो। फिर और एक बात उसे करनी होती है, वो बोलती है कि प्रीवियस ओनर जो था कार वॉश का, उसके कंपैरिजन में हमारा बिजनेस बहुत ही अच्छा चल रहा है, तो तुम प्लान कर सकते हो कि कैसे तुम्हें अब ड्रग्स से बाहर निकलना है। वॉल्टर ये सिर्फ सुन लेता है और उस पर कुछ रिस्पॉन्स नहीं देता। नेक्स्ट दिन जब वॉल्टर सो रहा होता है तब उसे हैंक का फ़ोन डिस्टर्ब करता है।
हैंक उसे बोलता है कि मैं गस की जो इलीगल एक्टिविटीज़ है वो कहाँ चल रही होगी इसका सोच रहा था। फिर उसे गस का एक गोडाउन मिला हुआ होता है, तो उस गोडाउन के बारे में तो वॉल्टर को बताता है। वो बोलता है हमें वहाँ जाकर देख लेना चाहिए। वॉल्टर उसे बोलता है कि मेरी ज़रा तबीयत ख़राब है। वॉल्टर को हैंक को रोकना होता है उस गोडाउन तक जाने से, तो वॉल्टर उसे बोलता है कि मेरी तबीयत ख़राब है। वो बोलता है कि मेरा पेट बहुत ख़राब है और मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकता। फिर हैंक उसे बोलता है कि मैं किसी और से हेल्प ले लूँगा। वॉल्टर को लगता है कि ये किसी और से हेल्प लेके लेगा तो हमें जो टाइम चाहिए गोडाउन को साफ़ करने का वो नहीं मिलेगा। तो वॉल्टर उसे बोलता है कि मुझे तुम्हारे साथ जाना अच्छा लगता है, कि क्या तुम एक दो दिन रुक सकते हो तो हम दोनों एक साथ जाएंगे। फिर वॉल्टर बहुत ही इंसिस्ट करता है, तब हैंक मान लेता है। वॉल्टर फिर माइक को कॉल करता है और एक वार्निंग दे देता है। फिर हैंक जेसी के साथ सब कुछ साफ कर लेता है उस गोडाउन से। नेक्स्ट हमें दिखी है स्काइलर उसके कार वॉश पर। जब कस्टमर्स नहीं होते तब वो खुद ही रिसिप्ट बना लेती है और वह रिसिप्ट्स में अमाउंट डालकर वो मनी लॉन्ड्रिंग कर रही होती है। वहाँ फिर टेड आता है। टेड उससे हाय वगैरह बोलता है और बोलता है कि मैं एक ट्रबल में हूँ। वो फिर उसे ऑफिस में लेकर जाता है। वो बोलता है कि आईआरएस ने मुझ पर केस डाली है, अब मैं बहुत ही ट्रबल में हूँ। तो वो उसे उसके सब बुक्स वगैरह दिखाता है और बोलता है कि क्या तुम इसका कुछ कर सकती हो। तो स्काइलर बोलती है कि तुम्हें ये पे करना पड़ेगा, तुम्हें जो अमाउंट है वो सब पे करनी पड़ेगी और इसकी जो फ़ाइन है वो भी पे करनी पड़ेगी, तुम्हें जेल भी जाना जाने पड़ सकता है और अगर तुमने ये सब पे नहीं किया तो वो तुम पर सर्विलेंस रख सकते हैं। ये जो बुक्स है इसमें मेरा भी नाम है, अगर तुमने ये सब हैंडल नहीं किया तो वो लोग मुझ पर भी सर्विलेंस रख सकते हैं और ये स्काइलर के लिए बहुत ही बुरा हो सकता है। जेसी जब माइक के साथ सब क्लीन अप कर रहा होता है तो उसे बोलता है कि गस क्या अब वॉल्टर के ब्रदर इन लॉ को मार देगा। वो बोलता है कि अगर तुमने उसे मार दिया तो ये पुलिस को मारने जैसा है और सब तुम्हारे पीछे लग जाएंगे। और वो अब गस को ही इन्वेस्टिगेट कर रहा था तो शक अब गस पे ही आने वाला है और अगर हमने एक्चुअल में मार दिया तो वॉल्टर भी बहुत ही चिढ़ जाएगा, ये अच्छा नहीं होगा। वो माइक को कन्विंस कर रहा होता है कि वॉल्टर के ब्रदर इन लॉ को हमें नहीं मारना चाहिए। जब वो सब सामान गाड़ी में रख रहे होते हैं तो गस का जो एक आदमी होता है उसका सर पर गोली लग जाती है। एक स्नाइपर होता है, ये स्नाइपर वही cartel का एक आदमी होता है, तो वो स्नाइपिंग कर रहा होता है और इन लोगों को मार रहा होता है। तभी अंदर से गस आ जाता है। गस आकर मैदान में खड़ा हो जाता है। वो छाती चौड़ी कर कर वहाँ खड़ा रहता है। वो इनडायरेक्टली वहाँ खड़ा होकर बोल रहा होता है कि अगर तुम्हें हिम्मत है तो मुझे मार कर दिखाओ। फिर उस पर कोई भी गोली नहीं चलती। फिर गस हमें कॉल करता हुआ दिखता है। cartel ने उससे कुछ पूछा हुआ होता है कि उसके कनेक्शंस, उसका जो नेटवर्क है वो cartel को यूज़ करना होता है, जो मेथ वो कुक करता है उसकी रेसिपीज़ वगैरह भी उसे चाहिए होती है, यानी कि वो खुद मेथ कुक कर सके। तो इसलिए अब अब गस यस बोल देता है, क्योंकि cartel उसे बहुत ही परेशान कर रहा है, तो अब वो हाँ बोल देता है। प्रीवियस सीन में हमें जब दिखा था कि गस का जो आदमी था उसे मार दिया गया है, तो उसकी जो बॉडी होती है वो माइक और जेसी वॉल्टर के पास लेकर आते हैं। वो उसे उस बॉडी को डिस्पोज करने को बोलते हैं। वॉल्टर बोलता है कि क्या अब ये रेगुलर थिंग बन जाएगी, मैं इस लैब में मेथ कुक करूँगा और बॉडी डिस्पोज करूँगा। फिर माइक उसे कोई कुछ भी क्वेश्चन ना पूछे ऐसे धमकी दे देता है। जब माइक और जेसी बाहर आते हैं तो जेसी माइक से पूछता है कि वो क्या था। गस डायरेक्टली मैदान में चला गया और वहाँ खड़ा हो गया। तो माइक बोलता है कि cartel को गस की ज़रूरत है, वो उसे नहीं मार सकते। तो फिर जेसी बोलता है कि क्या गस के जो भी आदमी हैं वो ऐसे ही है, वो किसी को भी मार सकते हैं। फिर माइक उसे बोलता है कि अगर तुम्हें इतने सारे क्वेश्चंस हैं तो तुम गस से डायरेक्टली बोल लो। टेड पर जब इंक्वायरी चल रही होती है तो उसे बचाने के लिए स्काइलर आ जाती है। स्काइलर एक ढोंग ले रही होती है कि उसके पास अकाउंटिंग की कोई भी डिग्री नहीं है और जो इंक्वायरी कर रहा होता है उसके साथ वो बात करने लगती है। अकाउंटेंट का आदमी को पता चलता है कि वो ऐसे प्रोफेशनल कोई सॉफ्टवेयर यूज़ नहीं कर रही। तो फिर स्काइलर उसे बोलती है कि मुझे कुछ भी ज़रूरत नहीं पड़ती। वो उसका एजुकेशन पूछता है। स्काइलर बोलती है कि मैं हमेशा नंबर्स के साथ अच्छी थी, इसलिए मुझे यह जॉब मिला था, यानी कि वो इग्नोरेंस का केस बना रही होती है। फिर टेड उसे पूछता है कि ये तुमने क्या किया, तो स्काइलर उसे बोलती है कि मैंने अब उन्हें दिखा दिया है कि ये सब जो अकाउंट्स थे ये मैंने सिर्फ इग्नोर किए हैं, इसमें फ्रॉड का कुछ भी पता नहीं चलता, इससे अब तुम्हें सिर्फ फ़ाइन और उसके पैसे फिर से पे करने पड़ेंगे। जो तुम्हें जेल में जाने पड़ने वाला था वो तुम्हें अब नहीं जाना पड़ेगा। तुम अब सेफ हो और हम पर वो सर्विलेंस भी नहीं करेंगे, तुम्हें सिर्फ वो पैसे अब पे करने हैं। टेड उसे बोलता है कि मेरे पास कुछ भी पैसे ही नहीं हैं। स्काइलर बोलती है कि तुम जो BMW वगैरह सब यूज़ करते हो वो सेल कर दो, तुम्हारी जो लाइफस्टाइल है वो लो कर दो और तुम ये सब पे कर सकोगे। फिर हमें दिखता है कि बहुत ही छोटी सी गाड़ी में टेड बैठता हुआ, यानी कि उसने वो सब ऑलरेडी सेल कर दिया है। अब जेसी को गस से बात करनी होती है तो जेसी और गस डिनर के लिए प्लान करते हैं। जब गस कुक वगैरह कर रहा होता है तो जेसी को आइडिया आता है कि उसकी जो स्टू होती है उसमें वो पॉइजन मिला दे। पर गस ने एक ही बड़ा पॉट बनाया हुआ होता है और उसमें वो नहीं डाल सकता क्योंकि जेसी को भी वो खाना होता है। फिर जेसी उसको पूछता है कि कल क्या हुआ था, तो गस उसे बोलता है कि क्या तुम वॉल्टर का जो फॉर्मूला है वो कुक कर सकते हो। तो जेसी बोलता है कि क्या तुम वॉल्टर को मारने वाले हो? अगर तुम उसे मार दोगे तो मैं भी तुम्हारे लिए कुक नहीं करूँगा, उसे कुछ भी हुआ तो मैं ये सब छोड़कर चला जाऊँगा। गस बोलता है कि मैं वॉल्टर को नहीं मारने वाला, मुझे सिर्फ पूछना है कि क्या तुम वो कुक कर सकते हो, अगर तुम कुक कर सकते हो तो मुझे तुम्हारी ज़रूरत पड़ेगी। हमने जैसे देखा था कि वॉल्टर को अब जेसी पर शक है कि वो गस को नहीं मारने वाला, तो उसने उसके गाड़ी पर ट्रैकर भी लगाया हुआ होता है। तो फिर वॉल्टर जब देखता है कि उस ट्रैकर में जेसी कहाँ कहाँ गया था तो उसके गस का घर के पता भी उससे दिख जाता है। फिर वॉल्टर बहुत ही चिढ़ जाता है और फिर वो जेसी के घर है। जेसी उसे बोलता है कि मैं बहुत ही ट्रबल में हूँ। गस ने उसको डिनर पर बोला होता है कि उसे cartel के यहाँ जाना है और उनको सिखाना है कि कैसे कुक करते हैं। तो जेसी उसे बोल रहा होता है कि अगर मुझे कुक करना नहीं आया तो हम मैं मर जाऊँगा, मुझे वो cartel मार देगा, तो मुझे ये बताओ कि ये कैसे करना है। तो वॉल्टर उसे बताता है कि तुम कर लोगे, कुछ भी तुम्हें प्रॉब्लम नहीं आएगा। पर जेसी उससे बहुत ही क्वेश्चंस पूछ रहा होता है। तो वॉल्टर उसे पूछता है कब तुम्हें पता चला कि तुम्हें cartel के लिए भी कुक करना है, क्या गस ने तुम्हें बताया? फिर वॉल्टर जेसी से पूछता है कि तुम्हें मौका मिला था कि तुम गस को मार सकते थे, कल रात को तुम थे, पूरे दो घंटे तुम उसके साथ थे और फिर भी तुम पॉइजन उसे नहीं दे सके। तो जेसी बोलता है ये तुम्हें कैसे पता, क्या तुम मुझ पर सर्विलेंस रख रहे हो? उन दोनों की इस पर फाइट हो जाती है। जेसी वॉल्टर को बहुत मारता है। यही ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है।